दोस्तों, हमारा केमिस्ट्री का पोर्शन चल रहा है, जिसमें हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो चल रहा है रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, यानी chemical equation, chemical reaction and equation. देखिए दोस्तों, हमने किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में जाना कि कोई भी यौगिक या तत्व मिलकर एक नए उत्पाद का जब निर्माण करते हैं तो ऐसी जो प्रक्रिया है ये रासायनिक प्रक्रिया कहलाती है और किसी भी रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। और किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में किसी भी पदार्थ में क्या-क्या चेंजमेंट आ सकते हैं, उसका जो केमिकल स्ट्रक्चर है वो चेंज हो सकता है, उसकी गंध चेंज हो सकती है, उसका कलर चेंज हो सकता है, ये सब हमने पिछले वीडियो में जाना। देखिए दोस्तों, वर्तमान में हम जो अब अभिक्रिया पढ़ रहे थे, लास्ट जहां पे हमने टॉपिक को छोड़ा था, ये थी आपकी संयोजन अभिक्रिया। संयोजन अभिक्रिया। देखिए संयोजन, अगर मैं बात करूं संयोजन की, तो संयोजन का बेसिक जो मीनिंग होता है दोस्तों वो होता है जुड़ाव, यानी जुड़ना। अब मैंने आपको बताया दोस्तों पिछले वीडियो में कि संयोजन जो है वो तीन प्रकार से संभव है। जब कोई तत्व, कोई एलिमेंट किसी एलिमेंट के साथ में संयोजन करे, तत्व के साथ में संयोजन करे, या कोई भी दो यौगिक संयोजन करे, यौगिक किसके साथ मिले, यौगिक के साथ मिले, और आपका कोई भी तत्व जो है वो यौगिक के साथ संयोजन करे। तो तत्व और तत्व का संयोजन हम पढ़ चुके हैं दोस्तों, जिसमें हमने जो एग्जाम्पल देखा था वो देखा था आपका कार्बन का ऑक्सीजन के साथ में जो संयोजन है ये क्या है, कैसा संयोजन है, तत्व का तत्व के साथ में। हाइड्रोजन एटम का सपोज दैट ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट कर, करवाएंगे, क्या बनेगा, लिक्विड पानी बनेगा। ये आपका क्या है, तत्व का तत्व के साथ में संयोजन। इसके एग्जाम्पल हम देख चुके हैं दोस्तों। अब जो अभिक्रिया हम पढ़ेंगे संयोजन अभिक्रिया में, वो पढ़ेंगे यौगिक और यौगिक का संयोजन। दूसरा संयोजन जो पढ़ेंगे यौगिक का यौगिक के साथ संयोजन, यौगिक का यौगिक के साथ संयोजन। अब देखिए दोस्तों, इसमें क्या होगा, जब कोई भी दो कंपाउंड, जब अगर बेसिक डेफिनेशन की बात करें तो जब दो यौगिक, दो यौगिक मिलकर नया उत्पाद बनाए, उत्पाद बनाए, तो ऐसा जो संयोजन होगा वो यौगिक और यौगिक का संयोजन होगा दोस्तों। अब देखिए यौगिक का संयोजन अगर हम देखें तो एग्जाम्पल की बात करें दोस्तों, तो यहां से अगर मैं एग्जाम्पल लूं तो ये है हमारे पास में अमोनिया का एग्जाम्पल लेते हैं, एन एच थ्री होता है अमोनिया। इसके साथ में हम रिएक्ट करवाएं एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक जो एसिड है, इसको अगर हम रिएक्ट करवाएं, ये गैसियस फॉर्म में है, इसको भी हम गैसियस फॉर्म में लेते हैं। अगर इसका रिएक्ट करवाएं तो हमारे पास बनेगा अमोनियम क्लोराइड, यानी कि N H four C L, N H four C L, ये बनेगा आपका अमोनियम क्लोराइड। तो देखिए दोस्तों ये कंपाउंड था, दो तत्वों से मिलकर बना हुआ है। ये भी एक कंपाउंड था, हाइड्रोजन और क्लोरीन से मिलकर बना हुआ है। इसने एक नया पदार्थ बनाया दोस्तों, जिसको एन एच फोर सी एल, जिसको क्या कहोगे, Ammonium, ammonium chloride, ammonium chloride. तो दोस्तों ये था आपका यौगिक का यौगिक के साथ संयोजन। देखिए दोस्तों दूसरा एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम, कैल्शियम ऑक्साइड या कैल्शियम मोनोऑक्साइड का रिएक्ट करवाएं किसके साथ में, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में, सॉरी सी ओ टू के साथ में। दोनों एक कंपाउंड है, क्या बनेगा दोस्तों, कैल्शियम कार्बोनेट बनेगा, C A C O three, calcium carbonate. तो ये कैसा संयोजन है दोस्तों, ये जो है वो यो, देखिए ये भी एक यौगिक है, कैल्शियम और ऑक्सीजन जुड़े हुए हैं और यहां पर कार्बन और ऑक्सीजन जुड़े हुए हैं, ये भी एक यौगिक है दोस्तों। दोनों ही संयोजन किस प्रकार के संयोजन है, यौगिक का यौगिक के साथ संयोजन होकर एक नया प्रोडक्ट बना जिसका नाम है कैल्शियम कार्बोनेट। तो ये इस प्रकार की जो अभिक्रिया में हमें देखने को मिलता है वो मिलेगा यौगिक और यौगिक का संयोजन। देखिए दोस्तों मैंने आपको बार-बार कहा है इस टॉपिक के दौरान पिछले वीडियो में भी कि आपको रिएक्शन याद करने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ क्या याद रखना है दोस्तों, आपको जो है वो सिर्फ और सिर्फ यहां पर पैटर्न याद रखना है, किस तरीके से अब ये एक कंपाउंड है या तत्व है, ये इसकी पहचान क्या है, किस तरीके से इनका जुड़ाव हो रहा है, अभिक्रिया में क्या चीज संभव हो रही है, क्या बन रहा है, ये पैटर्न अगर आपको ध्यान में रहता है तो रासायनिक अभिक्रिया और रासायनिक समीकरण से के टॉपिक से आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा दोस्तों। तीसरा हम संयोजन देखेंगे दोस्तों, वो है आपका तत्व का यौगिक से संयोजन, तत्व का यौगिक से संयोजन।
तत्व का यौगिक से संयोजन। अब देखिए दोस्तों, इसमें क्या होगा, जब कोई तत्व, जब कोई तत्व एक यौगिक के साथ संयोजित हो, यौगिक से जुड़कर, से जुड़कर नया उत्पाद बनाए, नया उत्पाद बनाए, तो ये जो संयोजन है ये तत्व का यौगिक के साथ में संयोजन कहलाता है। देखिए दोस्तों, अगर मैं बात करूं एग्जाम्पल की, तो यहां से कोई भी एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। जैसे कार्बन हम लेते हैं, कार्बन ऑक्साइड का किसके साथ में, ऑक्सीजन के साथ में अगर इसको रिएक्ट करवाएं तो ये बनेगा दोस्तों आपका CO2, यार यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। ये क्या बनेगा आपका CO2, जो कि आपकी क्या है, एक गैस है दोस्तों। अगर दूसरा हम देखो, ये एक क्या है, यौगिक है क्या, ये क्या है, एक यौगिक है, और ये दोस्तों क्या है आपका एक तत्व है, और ये एक नया उत्पाद बना। तो आपका जो संयोजन है, एक तरफ आपका यौगिक है, एक तरफ आपका तत्व है, जिससे मिलकर एक नया उत्पाद बना। तो यौगिक का संयोजन किसके साथ में हुआ दोस्तों, तत्व के साथ संयोजन हुआ। तो ये चीज हमने देखी, तत्व का यौगिक से जब संयोजन हो और जब एक नया उत्पाद बने तो ऐसा संयोजन जो है वो तत्व का यौगिक से संयोजन कहलाता है दोस्तों। देखिए दूसरा अगर एग्जाम्पल लें तो सल्फर डाइऑक्साइड, इसकी रिएक्शन कर अगर हम करवाएं ऑक्सीजन के साथ में तो ये क्या बनेगा दोस्तों, ये बनेगा आपका SO3। SO3 क्या है दोस्तों, यहां पर अगर बैलेंस करें तो यहां पर कितना आएगा, दो, ऑक्सीजन कितने हो गए छह, दो और दो चार और छह, सल्फर कितना है दो और यहां पर भी दो। तो देखिए दोस्तों, ये जो रिएक्शन होती है, ये, ये आपका ये जो एलिमेंट है ये क्या बना दोस्तों, ये है sulphur tri, sulphur trioxide, sulphur trioxide, ये आपका नया एलिमेंट बना सल्फर ट्राइऑक्साइड। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार की जो रिएक्शन है ये किसमें होती है, ये रिएक्शन होती है अम्ल वर्षा के दौरान, अम्ल वर्षा के दौरान।
देखिए जब ये वाटर के साथ में रिएक्ट करेगा तो ये बनाएगा H2SO4, जो कि एक टाइप का क्या होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, जिससे कि फसलों को नुकसान होता है। हमारी स्किन से रिलेटेड डिजीज हो सकती हैं, कैंसर, जो टिश्यू कैंसर है या जो त्वचा का कैंसर है, ऐसे कई प्रकार के रोगों से हम ग्रसित होते हैं, बहुत सारे जलीय जीव इससे मरते हैं। तो इस प्रकार की जो रिएक्शन है, सल्फर डाइऑक्साइड की ऑक्सीजन के साथ जो रिएक्शन होकर सल्फर ट्राइऑक्साइड बनता है, दोस्तों ये जो Chemical Reaction है, ये जो रासायनिक अभिक्रिया है, ये होती है अम्लीय वर्षा के दौरान। आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है कि इस प्रकार की रिएक्शन कब होती है, तो आपको बताना है, इसका आंसर होगा अम्ल वर्षा के दौरान ऐसी Chemical Reaction आपको देखने को मिलती है। देखिए तो ये थी आपकी संयोजन अभिक्रिया। मैंने दोस्तों यहाँ पे बताया संयोजन जो है वो तीन प्रकार से हो सकता है, तत्व का तत्व के साथ संयोजन हो सकता है, यौगिक का यौगिक के साथ संयोजन हो सकता है और तत्व तथा यौगिक का संयोजन हो सकता है। अब देखेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट अभिक्रिया, ये है आपकी वियोजन, वियोजन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया यानी डीकंपोजिशन रिएक्शन। देखिए दोस्तों, जब कोई जो पदार्थ है वो एक प्रोडक्ट टूट कर टूट जाए और टूट कर क्या कर, देखिए देखो वियोजन शब्द है मेरे पास में, वियोजन। अब वियोजन का मतलब क्या होता है, टूटना। जैसे संयोजन का जस्ट उल्टा है दोस्तों वियोजन, या इसी वियोजन को बोलते हैं दोस्तों अपघटन, इसी को बोलेंगे अपघटन, या इसका दूसरा नाम है अपघटन अभिक्रिया, अपघटन अभिक्रिया। अब देखिए इसमें क्या होगा, जब कोई यौगिक टूटकर दो या दो से अधिक उत्पादों का उत्पादों का निर्माण करे, निर्माण करे तो यह अपघटन या अपघटन या वियोजन, वियोजन अभिक्रिया है, अभिक्रिया है। यानी ऐसी Chemical Reaction जिसमें कोई भी कंपाउंड जो है, यौगिक है, वो टूट जाए और टूट कर क्या करे, एक दो या दो से अधिक उत्पादों का जब निर्माण करे तो ऐसी अभिक्रिया को आप क्या कहेंगे, अपघटन अभिक्रिया, या कहेंगे इसको दोस्तों वियोजन अभिक्रिया, या कहेंगे वियोजन अभिक्रिया। अपघटन का मतलब भी दोस्तों क्या होता है, टूटना होता है, और वियोजन का मतलब भी क्या होता है दोस्तों, टूटना। तो ये वियोजन शब्द या अपघटन कोई सा भी मिल जाए, एक ही टाइप की Chemical Reaction है। तो दोस्तों जिस प्रकार से हमने संयोजन जो देखा वो तीन प्रकार से हो सकता था, तत्व का तत्व के साथ संयोजन, तत्व का यौगिक के साथ संयोजन, और तीसरा था तत्व का सॉरी यौगिक का यौगिक के साथ संयोजन। उसी प्रकार से वियोजन या अपघटन जो है वो भी दोस्तों तीन प्रकार से होता है। देखिए हमारा टॉपिक चल रहा है वियोजन, वियोजन या अपघटन तीन टाइप से हो सकता है। देखिए दोस्तों कौन कौन से हैं तीन टाइप, यहाँ पर हमारे पास में तीनों टाइप देखेंगे। सबसे पहला जो वियोजन है वो है दोस्तों आपका ऊष्मीय वियोजन, ऊष्मीय वियोजन यानी थर्मल डिकम्पोजिशन। दूसरा है दोस्तों प्रकाशीय वियोजन, ये फोटोलाइसिस डिकम्पोजिशन, और तीसरा है मेरे पास में विद्युत वियोजन यानी इलेक्ट्रोलाइसिस कंपोजिशन। देखिए दोस्तों ऊष्मीय वियोजन नाम से स्पष्ट है, ऊष्मीय वियोजन कब होगा, ऊष्मा प्रदान करने पर, ऊष्मा प्रदान करने पर, करने पर जो वियोजन होगा उसको आप कहेंगे दोस्तों ऊष्मीय वियोजन। दूसरा है दोस्तों प्रकाशीय वियोजन। अब प्रकाशीय वियोजन कब होगा, प्रकाश की उपस्थिति में, प्रकाश की उपस्थिति में। बहुत ही आसान सी बात है। और तीसरा है दोस्तों मेरे पास में विद्युत वियोजन, और विद्युत वियोजन कब होगा, करंट पास करने पर। जो करंट है वो पास करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, विद्युत वियोजन होगा। तीनों को हम अलग-अलग स्टडी करेंगे, अलग-अलग इसको देखेंगे। अब देखिए सबसे पहले दोस्तों मेरे पास है ऊष्मीय वियोजन।
ऊष्मीय वियोजन। अब ऊष्मीय वियोजन या थर्मल डिकम्पोजिशन क्या होता है दोस्तों? अभी हमने डेफिनेशन में देखा कब होगा, ऊष्मा प्रदान करने पर, ऊष्मा प्रदान करने पर। अब ऊष्मा प्रदान करने पर जो वियोजन होगा वो क्या होगा? ऊष्मीय वियोजन होगा। अगर बात कर लें दोस्तों एग्जाम्पल की, तो बहुत ही आसानी से सबसे पहला जो एग्जाम्पल हम लेंगे, देखिए हम लेते हैं दोस्तों कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3। अगर इसको क्या प्रदान कर दें, ऊष्मा यानी कि हीट दे दें दोस्तों, तो हीट देने पर किसमें टूट जाएगा? ये कैल्शियम मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में टूटेगा। तो CaO plus CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड। ये क्या हो रहा है आपका? वियोजन हो रहा है दोस्तों। कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट, इसका वियोजन होगा, ये टूट जाएगा। तो टूटने पर किसमें टूटा दोस्तों? ये, ये टूटा कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड, और दूसरा है आपका कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड। तो ऐसा भी देखो, अब ये जो एक यौगिक था, मैंने आपको बताया जब कोई यौगिक टूटकर दो नए पदार्थों का दो या दो से अधिक पदार्थों का निर्माण करे तो ये अभिक्रिया कौन सी अभिक्रिया है? वियोजन या अपघटन है क्या? अब ऐसा हो क्यों रहा है? क्योंकि आप इसको क्या दे रहे हो दोस्तों? हीट दे रहे हो, ऊष्मा दे रहे हैं, तो ये कैसा वियोजन हो गया? ऊष्मीय वियोजन हो गया। अब देखिए दूसरा अगर एग्जाम्पल लें तो ये है हमारे पास पोटेशियम क्लोरेट। अगर इसको हम हीट दें दोस्तों, ऊष्मा दें, तो ये किसमें टूटेगा दोस्तों? ये टूटेगा आपका पोटेशियम क्लोराइड और ऑक्सीजन में, ऑक्सीजन में टूटेगा। देखिए अगर इसको बैलेंस करें यहां से तो ये आ जाएगा आपका थ्री, क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन के कितने एटम हैं? सिक्स है, और यहाँ पर भी छह हैं। पोटेशियम और क्लोरीन के दो दो हैं, यहाँ पोटेशियम और क्लोरीन दो दो हैं। तो इस प्रकार का जो दोस्तों वियोजन होगा वो वियोजन आपका कहलाएगा ऊष्मीय वियोजन। अब देखिए दोस्तों नेक्स्ट हमारे पास जो वियोजन है वो है प्रकाशीय वियोजन। अब प्रकाशीय वियोजन कब होगा दोस्तों, अगर मैं यहां से बात कर लूं तो ये होगा प्रकाश की उपस्थिति में, प्रकाश की उपस्थिति, उपस्थिति में जो वियोजन होगा उसको आप क्या कहोगे दोस्तों, प्रकाशीय वियोजन कहेंगे। अब देखिए प्रकाशीय वियोजन में क्या हो, संभव है दोस्तों, अगर आप मान लीजिए एग्जाम्पल की बात कर लें यहां से हम, तो हमारे पास है AgCl यानी सिल्वर क्लोराइड। अगर इसको हम तोड़ें किसकी उपस्थिति में, प्रकाश की उपस्थिति। अगर इसको बाहर सनलाइट में रख देंगे, प्रकाश की उपस्थिति में रखेंगे, तो ये अलग-अलग हो जाएगा और अलग-अलग होकर ये बनाएगा चांदी और साथ में निकलेगी क्लोरीन गैस। ये क्या आपका सॉलिड है दोस्तों। तो AgCl यानी सिल्वर क्लोराइड जो है, इसको अगर प्रकाश की उपस्थिति में तोड़ा जाए तो क्या बनेगा दोस्तों, ये आपकी चांदी है। देखो चांदी को Ag से निरूपित किया जाता है, चांदी का लैटिन वर्ड है अर्जेंटिनम, जो कि इसलिए इसको Ag से निरूपित करते हैं, बोलते हैं हम इसको सिल्वर। तो जो <clears throat> silver chloride है दोस्तों, इसको अलग प्रकाश की उपस्थिति में अगर रखा जाएगा तो ये चांदी अलग हो जाएगी और आपकी जो क्लोरीन गैस है वो अलग हो जाएगी। और तीसरा जो दोस्तों हमारे पास में वियोजन है वो है आपका विद्युत वियोजन। विद्युत वियोजन। अब विद्युत वियोजन देखिए दोस्तों, विद्युत वियोजन तभी संभव है जब क्या हो, electric current, electric current pass करने पर। अगर किसी भी कंपाउंड से आप इलेक्ट्रिक करंट को पास करेंगे तो उसके बाद जो डिकम्पोजिशन होगा, जो वियोजन होगा, उसको आप कहोगे दोस्तों विद्युत वियोजन। सपोज that आपके पास H2O है दोस्तों, H2O, इसके अंदर आप क्या पास करें दोस्तों, करंट को पास करें तो क्या होगा, ये टूट जाएगा, अलग-अलग हो जाएगा दोस्तों। किसमें, हाइड्रोजन गैस आपकी अलग हो जाएगी और ऑक्सीजन जो गैस है वो क्या हो जाएगी, अलग हो जाएगी दोस्तों। अब देखिए अगर इसको बैलेंस किया जाए तो ये यहां से क्या होगा, अभी ये बैलेंस है क्या? तो ये जो आपका एग्जाम्पल हो गया दोस्तों, ये किसका एग्जाम्पल हो गया? विद्युत वियोजन का उपस्थिति इसमें रहेगी, इलेक्ट्रिक करंट की उपस्थिति रहेगी दोस्तों। तो इस प्रकार का वियोजन जो है वो कहलाता है विद्युत वियोजन। तो दोस्तों वियोजन जो अभिक्रिया है वो हमने यहाँ पर पढ़ी। वियोजन जो है, वियोजन का मतलब होता है अपघटन या वियोजन एक ही बात है। जब कोई यौगिक टूटकर दो या दो से अधिक उत्पादों का निर्माण करे तो यह अपघटन या वियोजन अभिक्रिया है। वियोजन जो है वो दोस्तों तीन प्रकार से हो सकता है। जनरली हमने देखा कितने प्रकार से, ऊष्मीय वियोजन ऊष्मा प्रदान करने पर, प्रकाशीय वियोजन जो होता है वो प्रकाश की उपस्थिति में होता है, और विद्युत अपघटन जो है वो या विद्युत वियोजन जो है वो किसकी उपस्थिति में होता है? करंट की उपस्थिति में। नेक्स्ट जो अभिक्रिया हम देखेंगे दोस्तों यहाँ से वो है आपका विस्थापन अभिक्रिया। विस्थापन अभिक्रिया। अब विस्थापन का मतलब होता है डिस्प्लेस करना। देखिए दोस्तों, मैं अगर लिखूं x और मान लीजिए ये वाई जेड, इनका अब x जो है वो अकेला अलग एलिमेंट है, ये कंपाउंड है जिसमें एक एलिमेंट है y और दूसरा एलिमेंट है z। मान लीजिए y की तुलना में x जो है वो ज्यादा रिएक्टिव है, ज्यादा रिएक्टिव है। रिएक्टिव का मतलब होता है दोस्तों क्रियाशील, ज्यादा क्रियाशील। अगर तो जब इसमें विस्थापन होगा तो विस्थापन के बाद में y को ये सेपरेट कर देगा और x जो है वो z के साथ में जुड़ जाएगा, तो आपके पास नया प्रोडक्ट मिलकर बनेगा XZ और ये y जो है दोस्तों ये आपका अलग हो जाएगा। अब y आपसे अलग हो गया x Z से, क्योंकि x की तुलना में y जो था वो कम क्रियाशील था और x जो है वो ज्यादा क्रियाशील था, इसलिए उसने z के साथ रिएक्ट करके तुरंत XZ नामक एक नए पदार्थ का निर्माण कर लिया, नए कम, नया कंपाउंड जुड़ गया और जो y element था इसको क्या कर दिया, विस्थापित कर दिया। तो ऐसी अभिक्रिया जो है वो विस्थापन अभिक्रिया कहलाती है। देखिए दोस्तों विस्थापन जो है, विस्थापन का मतलब ये होता है जब कोई भी तत्व या यौगिक अन्य तत्व या यौगिक को प्रतिस्थापित कर एक नए पदार्थ का जब निर्माण करता है तो ऐसा जो अभिक्रिया है वो कहलाती है आपकी विस्थापन अभिक्रिया। विस्थापन जो है वो दो प्रकार से हो सकता है दोस्तों। एक तो होता है आपका एकल विस्थापन, यानी सिंगल डिस्प्लेसमेंट, और दूसरा होता है आपका द्विविस्थापन, द्विविस्थापन यानी डबल डिस्प्लेसमेंट Chemical Reaction. अब देखिए दोस्तों, जब कोई एक ही तत्व किसी यौगिक को प्रतिस्थापित कर नए पदार्थ का निर्माण करता है तो ऐसा होता है एकल विस्थापन। और द्विविस्थापन में दोस्तों क्या होता है, आयन का विनिमय होता है, आयन का विनिमय, आयन का विनिमय होता है। ये अब आयन क्या होता है दोस्तों, जब कोई भी तत्व है, मान लीजिए सोडियम है आपके पास में, अब अगर इसके पास कोई एक चार्ज है तो चार्ज जो है आने के बाद में, चाहे वो धनावेश हो चाहे ऋणावेश हो, ये क्या बन जाएगा दोस्तों, आयन बन जाएगा। अगर इसके ऊपर धन आवेश है, मैं बात कर रहा हूं दोस्तों आयन की, देखिए आयन, आयन क्या है, मान लीजिए सोडियम, ये मेरे पास में सोडियम है, इसको आप कुछ इस तरीके से लिखते हो। अब ये तो क्या है, इसका परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक। अब परमाणु क्रमांक का मतलब क्या होता है दोस्तों, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। अब आयंस कैसे बनते हैं यहां से हम देखेंगे, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है और ये है आपकी द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या। और द्रव्यमान संख्या का मतलब है प्रोटॉन्स प्लस में न्यूट्रॉन्स, इन दोनों को जोड़ दें। अब यहां पर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जितने हैं उतना ही क्या होगा, number of electrons, number of electrons. अब देखिए इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है वो कितनी है, 11 है। किसके पास, सोडियम के पास में। अब ये धन आयन में कैसे परिवर्तित होता है, आयन में कैसे बदलता है, देखिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अगर हम देखें तो किसी भी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे ये डिपेंड करता है इस फॉर्मूले पर, टू एन स्क्वायर। अब टू एन स्क्वायर में एन जो है वो है कक्षों की संख्या, कक्षों की संख्या। अब देखिए दोस्तों, मैंने यहां से ये आप हमारा न्यूक्लियस है और इसके चारों तरफ कक्षाएं। अब इन कक्षाओं में हम इलेक्ट्रॉन्स को प्रतिस्थापित करेंगे, इसमें न्यूट्रॉन है और प्रोटॉन है, पॉजिटिव चार्ज। अब देखिए फर्स्ट ऑर्बिट के लिए करेंगे तो n इक्वल्स टू वन होगा, फॉर्मूले में पुट कर दो टू इंटू वन का स्क्वायर, ये बनेगा आपका Two into one equal to two. तो फर्स्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? दो इलेक्ट्रॉन होंगे, ये लो हमने प्रतिस्थापित कर दिया, ठीक है। अब देखिए सेकंड ऑर्बिट के लिए अगर बात कर लें तो एन इक्वल्स टू आ जाएगा टू, फॉर्मूले में पुट कर दो टू इंटू टू का स्क्वायर, तो ये बनेगा दोस्तों आपका two into four equals to eight. दूसरे दूसरे में आठ आ गए, आठ रख देते हैं। अब एक इलेक्ट्रॉन इसके पास बच गया, आठ और दो दस, ये नंबर कितना हो गया? दस हो गया, एक बच गया, क्योंकि ग्यारह में से दस माइनस करोगे कितना बचता है? एक। अब स्थायित्व प्राप्त करने के लिए या तो ये सात इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करे या एक इलेक्ट्रॉन का त्याग कर दे। अब अगर ये एक इलेक्ट्रॉन का त्याग कर देगा तो प्रोटॉन्स की संख्या तो रह गई ग्यारह और इलेक्ट्रॉन्स की संख्या वो रह गई दस। तो चार्ज कौन सा ज्यादा हो गया? धनावेश, धनावेश ज्यादा रह गया, इसलिए सोडियम पर कैसा चार्ज आ जाएगा? पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, वो भी एक की संख्या में, इसलिए हम सोडियम को लिखते हैं Na plus. तो कोई भी ऐसा तत्व है अगर उसके पास में कोई भी चार्ज है, कोई भी आवेश है, चाहे वो धनावेश है चाहे वो ऋणावेश है, तो ऐसा तत्व क्या कहलाएगा दोस्तों? आयन कहलाएगा। अगर उसके पास धन आवेश है तो वो धन आयन है, और अगर उसके पास में ऋण आवेश है दोस्तों तो वो ऋण आयन है। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं यहाँ से विस्थापन अभिक्रिया की। तो विस्थापन में क्या होता है, एक तत्व दूसरे यौगिक को के अंदर उस तत्व को प्रतिस्थापित कर खुद जुड़ जाता है जो ज्यादा रिएक्टिव होता है कम रिएक्टिव के जगह पे। इस ये जो अभिक्रिया है, ऐसी अभिक्रिया को हम विस्थापन अभिक्रिया कहेंगे दोस्तों। इसके एग्जाम्पल्स की हम बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में, एकल विस्थापन और द्विविस्थापन के बारे में। इसके बाद में नेक्स्ट क्लास में आपका ये टॉपिक जो है वो कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.